Hey guys, अस्सलाम वालेकुम। आज आपको दिखाने चलते हैं khobar का corniche. Dammam की चीज़ें दिखा रहे हैं और सऊदी की भी ज़्यादातर प्लेसेस आपको विज़िट कराने की पूरी कोशिश करूंगा, मगर आपका सपोर्ट चाहिए, आप सपोर्ट कीजिए, सपोर्ट बनाइए रखिएगा, इंशाअल्लाह अच्छे अच्छे प्लेसेस आपको विज़िट कराते रहेंगे।
सो गाइस, हम लोग आ चुके हैं अभी khobar के corniche पे। यहाँ पे देखिए I love khobar। यहाँ का व्यू देखने के लिए माशाल्लाह इतना प्यारा है, इतना प्यारा नज़ारा है, क्या बताएं। दिखाएंगे और भी नज़ारे यहाँ के, बस बने रहिए इस वीडियो पे एंड तक और सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल को। और भी ज़रा नए नए टॉपिक और नए नए प्लेसेस आपको विज़िट कराते रहेंगे। चलिए चलते हैं।
So guys, Al Khobar, I love Khobar. Dammam का एक बेहतरीन प्लेस है जो लोगों का हुजूम अक्सर यहाँ पे होता है। यहाँ पे आते हैं लोग अपने रिलैक्सेशन के लिए। यहाँ का व्यू इतना माशाल्लाह से इतना प्यारा है, अगर आप विजिट करोगे आपका दिल तो माशाल्लाह गार्डन गार्डन हो जाएगा।
अभी का टाइम लगभग साढ़े छः बज रहा है, इसीलिए रात के वक्त की वजह से आ, सही से कैप्चर नहीं हो पा रहा है व्यू। तो नेक्स्ट टाइम मैं कोशिश करूँगा कि इससे बेहतर व्यू आपको दे पाऊँ। और गाइस, ये जो व्यू है, यहाँ की जो क्लाइमेट है, अभी तो ठंडी चल रही है सऊदी अरब में। सो ठंडी की वजह से इस टाइम में जब भी जब भी आप आओ समंदर के पास, khobar corniche के पास, यहाँ पे इतना कोल्ड मौसम मिलता है आपको, इतनी ठंडी हवा मिलती है एकदम। जितना भी जिस्म टायर्ड हो, माइंड टायर्ड हो, जितना भी स्ट्रेस हो, अगर यहाँ पे आके एक थर्टी मिनट्स आप रिलैक्स करोगे तो इतना रिलैक्स आपकी बॉडी हो जाएगा, आपका माइंड हो जाएगा, बिलीव मी। और यहाँ के लोग हैं ना माशाल्लाह, हमेशा लोगों का हुजूम इसलिए यहाँ पे रहता है। अक्सर सऊदी लोग, सऊदी में रहने वाले लोगों का एक चीज़, एक आदत है, गावा पीना और कॉफ़ी पीना, खजूर खाना। तो यहाँ पे खजूर खजूर और गावा लेके अपनी एक छोटी पिकनिक बनाने के लिए लोग आते हैं। बहुत ज़्यादा ज़्यादा हुजूम के साथ में यहाँ पे लोग आते हैं। यहाँ पे लोग बहुत पसंद भी करते हैं। आपने देखा होगा छोटे-छोटे वीडियोस के अंदर khobar के बारे में डिटेल्स, मगर आज मैं आपको पूरा टूर देने वाला हूँ इसका।
और मेरा ये फर्स्ट Vlog है, इसीलिए शूट जैसे भी हो रहा है, मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट टाइम आपको बेहतर से बेहतर एक वीडियो प्रोवाइड करने के लिए, चीज़ें प्रोवाइड करने के लिए। ये तो शुरुआत है। नेक्स्ट आपको होटल्स और जो प्लेसेस हैं वो प्लेसेस के बारे में, जो अच्छी अच्छी प्लेसेस हैं जिसको जहाँ पे जाके आपको रिलैक्स मिल सके और जहाँ जहाँ पे जाके आपको अच्छा लग सके, ऐसे प्लेसेस भी मैं कवर अप करने की पूरी प्लानिंग करूँगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा। और जो लोग मुझे दूसरी कंट्री से देख रहे हैं या इंडिया से देख रहे हैं, वो Comment करके ज़रूर बताइए कि कौन सी प्लेस आपको अच्छी लगी और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बना सकता हूँ और नेक्स्ट वीडियो के अंदर क्या चीज़ें मैं दिखा सकता हूँ आपको। अगर ये सजेशन आप लोग करेंगे तो हमें काम करने के लिए और भी इजी हो जाएगा। और ये है बोटिंग पॉइंट, ये देखें, व्यू चेक करो। बच्चों के लिए और बड़ों के लिए दोनों दोनों ही यहाँ पे इसका मज़ा ले सकते हो, एक इस व्यू का, इस टाइम का और इस बोटिंग का। और जब भी यहाँ प्रोग्राम्स वगैरह होते हैं, जैसे कि अभी सऊदी फाउंडेशन डे हुआ या नेशनल डे हुआ, किसी भी प्रोग्राम के अंदर यहाँ पे एक बिग लेवल पे सेलिब्रेशन भी होता है, एक अच्छे लेवल पे सेलिब्रेशन भी किया करते हैं। लोगों का हुजूम जमा होता है, हर जगह से वो लोग जमे जमा होते हैं और बहुत सारे प्रोग्राम्स भी यहाँ होते हैं। जब भी कोई नेशनल डे हो या सऊदी फाउंडेशन डे हो या आ, कोई भी एक ये हो, तो ज़रूर यहाँ पे विज़िट करें, तो आपको वहाँ उस टाइम का एन्जॉयमेंट आपको मिल जाएगा। ये देखिए, ये बोटिंग टाइम है, व्यू चेक करो, बोटिंग प्लेस है ये, सब लोग बोटिंग कर रहे हैं। ये पेडल बोटिंग है, जैसे पैर पे मार के चलाते हैं, पैर से मार के चलाते हैं, वैसे पेडल बोटिंग है। और गाइस ये देखो, ये एक प्लेस थी जो इनके ए, कुछ साइंस साइंस वगैरह कुछ लगाए हुए लगाए थे।
तो ऊपर एक बारकोड भी था, समझ में नहीं आ रहा था किस चीज़ का है, मगर अच्छा लग रहा था। ये सेल्फी लेने के लिए या पिक्चर लेने के लिए एक बहुत अच्छी प्लेस है। यहाँ पे अगर आएंगे तो सामने एक पूल मिल जाएगा आपको, जहाँ पे नहा नहा तो नहीं सकते, मगर यहाँ फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, फ़ोटो ले सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ बहुत सारी फैमिली आती है जो फ़ोटो लेने के लिए या वीडियोस बनाने के लिए यहाँ पे आती है फैमिलीज़। यहाँ पूल के आगे से व्यू लिया मैंने, देखो कितना ज़बरदस्त व्यू आया है, कितना अल्टीमेटली एक अच्छा व्यू दिखाई दे रहा है। मुझे लगता है कि ये साइंस जो बनाए हुए हैं, जो पिक्चर्स जो बनाए हुए हैं, ये शायद इनके बड़ों के होंगे, जो इनसे पहले थे उनके एक पिक्चर्स इन्होंने यादगार के लिए इस जगह पे बनाए हुए हैं। ऊपर बारकोड भी था, वो समझ में नहीं आया मुझे, मगर यहाँ पिक्चर्स के साथ में आप फ़ोटो भी क्लिक कर सकते हो, आप इस मोमेंट को कैप्चर भी कर सकते हो।
सो गाइस, आज के लिए इतना ही काफ़ी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और भी ब्यूटीफुल प्लेस के साथ। तब तक के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा ताकि हम आप तक अच्छे प्लेसेस पहुंचाते रहें। आपका लाइक शेयर सब्सक्राइब हमें मोटिवेशन मोटिवेट करता है। सो हमें मोटिवेट कीजिए, हम आपको मोटिवेट करेंगे और अच्छे प्लेसेस दिखाते रहेंगे।